दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम food licence के बारे में बात करने वाले हैं। food licence या fssai का लाइसेंस क्या होता है, किसको ये लाइसेंस बनवाना जरूरी है, इस लाइसेंस को बनवाने में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, कितनी फीस लगती है और कितना समय लगता है, तो ये सारा कुछ आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो डेफिनेटली यहाँ पर वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, बट I am sure इस वीडियो को देखने के बाद आप काफ़ी आसानी से food licence बनवा पाएंगे और इससे जुड़े हुए जो भी सवाल यहाँ पर आपके होंगे सबके आंसर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम इस बात से शुरुआत करते हैं कि आखिर food licence होता क्या है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि food licence या fssai एक अथॉरिटी है जो कि आपको इस बात की अनुमति प्रदान करती है कि आप खाने पीने से जुड़ा हुआ कोई भी प्रोडक्ट का निर्माण कर सकते हैं, उसको बेच सकते हैं या फिर उसके पैकेजिंग का काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि अगर आपका फुल्की का ठेला है या फिर चाइनीज़ का ठेला है, रेस्टोरेंट है, होटल या फिर आप केटरिंग की सर्विस प्रोवाइड कराते हैं, तो ये सारा जो काम है ये खाने पीने से जुड़ा हुआ है। तो अगर ऐसा कोई भी काम आप करते हैं तो आपके पास food licence होना जरूरी है। तो ये तो हमने जाना food licence सरल शब्दों में क्या होता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। तो आप भी अगर कोई भी ऐसा प्रोडक्ट बेचते हैं, उसका निर्माण करते हैं, फिर उसके पैकेजिंग का काम करते हैं जो कि खाने पीने से जुड़ा हुआ है, तो आप सभी को food licence बनाना बेहद जरूरी है। अब हम जानते हैं कि food licence आप कैसे बना सकते हैं, इसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लगते हैं, कितनी फीस लगती है और कितना समय इसको बनने में लगता है। तो ये सारा कुछ मैं आपको बोलकर नहीं बताऊंगा, ये सारी चीजें मैं आपको प्रैक्टिकल यहाँ पर करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और यहाँ पर मैं सारी चीजें आपको एक बार प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। सो फ्रेंड्स, अपना food licence बनाने के लिए आपको सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा जो कि है foscos.fssai.gov.in। यहाँ पर आने के बाद देखिए आपको सबसे पहला ऑप्शन मिल जाता है apply for new licence registration. तो यहाँ पर अगर आप पहली बार लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके सामने सबसे पहले तीन कैटेगरीज आएंगी, एक तो जनरल है, दूसरा रेलवे स्टेशन और तीसरा एयरपोर्ट या फिर सी पोर्ट। तो अगर आप यहाँ पर अपना ठेला या फिर जो भी आप फूड सेल करते हैं वो रेलवे स्टेशन या फिर एयरपोर्ट के बाहर करते हैं तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अदरवाइज यहाँ पर आपको जनरल वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके एप्लीकेशन स्टार्ट करना है। लेकिन इससे पहले हम एप्लीकेशन प्रोसेस देखें। यहाँ पर हमें दो तीन चीज़ें जानना बेहद जरूरी है। सबसे पहले तो यहाँ पर किस लाइसेंस के लिए कितनी फीस लगती है और कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर लगते हैं, और आप जो बिजनेस करते हैं, जो प्रोडक्ट आप सेल करते हैं उसके लिए आपको कौन सी कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट करना है वो हम जान लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम फीस स्ट्रक्चर जाकर देख लेते हैं कितनी फीस आपको लगने वाली है। तो यहाँ पर देखिए आपको नीचे ही ऑप्शन दिया गया है फीस स्ट्रक्चर, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला PDF आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको आपके बिजनेस की सारी कैटेगरीज देखने को मिल जाएंगी और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कितनी फीस आपको पे करना है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा।
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर आप चाय का ठेला लगाते हैं, मिठाई की दुकान है, सब्जी की दुकान है, इस तरह कोई भी अगर आप स्नैक्स फूड रखते हैं, कोई भी आप मतलब ठेला लगाते हैं, स्ट्रीट वेंडर है, तो आपको यहाँ पर देखिए फर्स्ट नंबर पर ही सारी कैटेगरीज देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कैटेगरी दी हुई है, आपको केवल यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है क्योंकि आपका जो टर्नओवर है वो 20 लाख से कम है और आपकी जो यहाँ पर एनुअल फीस है वो 100 रुपये है। मतलब एक साल का आपको food licence के लिए 100 रुपये पे करना होगा और 5 साल का यहाँ पर आप मैक्सिमम लाइसेंस अलॉट कर सकते हैं जिसके लिए आपको 500 रुपये फीस पे करना होगा। तो यहाँ पर हमने नॉर्मल कैटेगरीज की बात कर ली। अब उसके अलावा यहाँ पर अगर आपका रेस्टोरेंट है, होटल है या फिर आप केटरर हैं, इस तरह कोई भी अदर सर्विस आप प्रोवाइड कराते हैं तो उसके लिए आप कंट्रोल ऐप प्रेस करेंगे और जो भी बिजनेस आप करते हैं वो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर अगर आपका रेस्टोरेंट है तो यहाँ पर देखिए आप रेस्टोरेंट लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पर रेस्टोरेंट कैटेगरी आपके सामने आ जाएगी। इसी तरह से होटल अगर आपका है, देखिए यहाँ पर होटल का ऑप्शन भी आपको दिया गया है। अब यहाँ पर अगर आप रेस्टोरेंट है आपका तो यहाँ पर आप किस तरह से यहाँ पर कौन सा लाइसेंस आपको इशू कराना है और कितनी फीस आपको पे करना है, पहले एक बार आप वो जान लीजिए। अब यहाँ पर देखिए हर तरह के बिजनेस में आपको 3 कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले जिनका टर्नओवर 20 करोड़ से ज्यादा है एक साल का, उनको यहाँ पर देखिए सेंट्रल लाइसेंस बनाना होगा जिसकी एक साल की फीस यहाँ पर 7,500 रुपये होगी। उसके अलावा अगर आपका जो टर्नओवर है एक साल का वो अगर 20 करोड़ से कम है तो आपको स्टेट लाइसेंस बनाना होगा जिसकी एक साल की फीस आपको 2000 रुपये पे करना होगा। उसके अलावा यहाँ पर हम तीसरी कैटेगरी की बात करें तो अगर आपका जो टर्नओवर है वो 12 लाख से कम है तो ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ पर नॉर्मल रजिस्ट्रेशन कराना है जिसकी एक साल की फीस यहाँ पर केवल 100 रुपये। तो इस तरह दोस्तों आप इस पीडीएफ में आकर अपने बिजनेस की कैटेगरी सर्च कर सकते हैं। आप कंट्रोल ऐप प्रेस करेंगे, जो भी प्रोडक्ट आप सेल करते हैं वो यहाँ पर आप सर्च करेंगे तो आपको कैटेगरी देखने को मिल जाएगी और उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपका टर्नओवर कितना है और आपको कौन सा लाइसेंस बनाना है और कितनी फीस पे करना है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर उसके बाद हम देखते हैं आपको डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिया गया है डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आप किस तरह का लाइसेंस बना रहे हैं वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करना है। अगर आप नया लाइसेंस बना रहे हैं तो आपको यहाँ पर देखिए न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पीडीएफ आएगा। अब एक नया लाइसेंस बनाने के लिए आपके पास ये वाले डॉक्यूमेंट होना चाहिए। सबसे पहले आपके पास आपकी passport size photo, second government issued photo ID card, कोई भी जैसे कि Aadhaar card, PAN card, voter ID, driving licence, कोई भी एक आईडी कार्ड आपके पास होना चाहिए। और थर्ड यहाँ पर आपके पास आपका जो बिजनेस है उसका एड्रेस प्रूफ होना चाहिए। अब यहाँ पर अगर आपका जो बिजनेस है आप घर पर ही चलाते हैं तो ऐसी कंडीशन में आप आधार कार्ड ही लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपका जो बिजनेस है वो आप कहीं और रन करते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपके पास आपका रेंट एग्रीमेंट, बिजली बिल का आपका जो बिजली बिल है वो, या फिर लैंडलाइन कनेक्शन है आपका उसका बिल, इस तरह कोई भी एक डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा।
अगर आपका घर पे ही एड्रेस है तो फिर आपका आधार कार्ड से यहाँ पर काम हो जाएगा। तो केवल यहाँ पर 3 डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए एक नया लाइसेंस बनाने के लिए। तो इस तरह से यहाँ पर हमने बिजनेस की कैटेगरीज, उसकी फीस और जो जरूरी डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर देख लिए। अब यहाँ पर हम चलते हैं और एक नया लाइसेंस बनाने का प्रोसेस देखते हैं, किस तरह से आप एक नया लाइसेंस बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जनरल वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट टाइम में आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर हमारा स्टेट मध्य प्रदेश है, तो यहाँ पर हमने मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जैसे आप स्टेट सेलेक्ट करेंगे तो नीचे आपके सामने कुछ बिजनेस के यहाँ पर टाइप आ जाएंगे। आप मैन्युफैक्चरर हैं, ट्रेड रिटेलर हैं, फूड सर्विस है, सेंट्रल गवर्नमेंट एजेंसीज है, हेड ऑफिस है। तो इस तरह से यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करना है। जैसे कि फूड सर्विस है तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगेन आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमारा पैटी रिटेलर्स हैं या फिर चाय की दुकान है, जो स्ट्रीट वेंडर है, वो काम है आपका। तो यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सबसे नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं आपके सामने आपकी जो बिजनेस की कैटेगरी है वो आ चुकी है और उसके लिए कौन सा लाइसेंस यहाँ पर आपको बनवाना है वो भी आ चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो लाइसेंस कैटेगरी है वो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन है, तो यहाँ पर हमें नॉर्मल रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके लिए यहाँ पर देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिया गया you are eligible for registration, click here to proceed, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका फॉर्म ए ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको अपनी सारी डिटेल्स डालना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एप्लीकेंट डिटेल डालना है, जिसमें आपको नेम ऑफ एप्लीकेंट या फिर कंपनी का नाम आपको डाल देना है। अगर आप चाहते हैं अपने नाम से लाइसेंस इशू कराना है तो आप अपना नाम डाल सकते हैं आधार कार्ड के अकॉर्डिंग, या फिर अगर आपकी दुकान का, आपके फर्म का, आपकी कंपनी का कोई नाम है तो वो नाम भी यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं। उसके बाद डेजिग्नेशन में आपको आप कौन है, इंडिविजुअल है, पार्टनर है, प्रोप्राइटर है, वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप इंडिविजुअल हैं तो यहाँ पर इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, काइंड ऑफ बिजनेस देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुका है। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है address of premises where food business is located. तो यहाँ पर आपका जो फूड बिजनेस है वो जहाँ पर आप रन करते हैं, जिस एड्रेस से आप रन करते हैं वो एड्रेस यहाँ पर आपको कंप्लीट एड्रेस फिल कर देना है। अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, आपके गांव का नाम या फिर शहर का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, अपना पिन कोड एंटर कर देना है, नियरेस्ट लैंडमार्क यहाँ पर आप एक डाल देंगे। उसके अलावा यहाँ पर देखिए पैन नंबर का ऑप्शन दिया गया है, तो अगर आपके पास पैन कार्ड है तो अपना पैन कार्ड नंबर आप डाल सकते हैं। कंपनी के नाम से अगर आप बना रहे हैं तो कंपनी का पैन कार्ड नंबर डाल सकते हैं, और अगर आपके पास पैन कार्ड नंबर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। उसके बाद आप नीचे जाएंगे। अब यहाँ पर आपसे पूछ रहा है is your correspondence address same as address of premises. तो यहाँ पर आपका बिजनेस का पता और आपका जो करस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो अगर एक जैसा है तो यहाँ पर आप यस कर देंगे, जिसके बाद ऑटोमेटिक ऊपर से एड्रेस कॉपी हो जाएगा और नीचे यहाँ पर फिल हो जाएगा।
उसके बाद आप और नीचे आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर देना है, एक ईमेल आईडी देना है और जिसका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपने दिया हुआ है उस कॉन्टैक्ट पर्सन का यहाँ पर नीचे आपको नाम डाल देना है। और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है years you want to apply for, तो यहाँ पर कितने साल के लिए आप लाइसेंस लेना चाहते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल और मैक्सिमम यहाँ पर आप 5 सालों के लिए लाइसेंस ले सकते हैं। तो 1 साल की आपकी जितनी फीस होगी, अगर आप 5 साल के लिए लाइसेंस लेते हैं तो उसकी जो फीस है वो यहाँ पर 5 गुना हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल हमारा जो रजिस्ट्रेशन है उसकी फीस 100 रुपये, अगर हम यहाँ पर 5 साल के लिए लाइसेंस लेते हैं तो हमारी जो फीस है वो 500 रुपये हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पर हम 5 सालों के लिए लाइसेंस ले लेते हैं। उसके बाद हम नीचे जाएंगे। अब यहाँ पर ये पूछ रहा है detail of food item propose to be manufactured और सोल्ड। अब यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट आप बनाते हैं या फिर उसको बेचते हैं उसकी कैटेगरी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए नेम ऑफ फूड कैटेगरी, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट आप बेचते हैं, जो भी प्रोडक्ट आप सेल करते हैं वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर आप कोई डेयरी प्रोडक्ट रखते हैं तो वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। आप फ्रूट रखते हैं तो वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। कोई बेकरी प्रोडक्ट रखते हैं तो वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। मीट वगैरह रखते हैं, फिश वगैरह रखते हैं, एग्स रखते हैं, स्वीट रखते हैं। इस तरह से जो भी आप प्रोडक्ट बेचते हैं, मतलब खाने का जो भी आइटम आप बेचते हैं वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर डेयरी प्रोडक्ट अगर आप रखते हैं तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे, सेव एंड ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद और भी कोई प्रोडक्ट अगर आप रखते हैं तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आप कोई प्रिपेयर्ड फूड रखते हैं वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, सेव एंड ऐड वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद अगेन इस तरह से जितने भी प्रोडक्ट आप रखते हैं सारा यहाँ पर आप बारी बारी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप दो ही प्रोडक्ट रखते हैं तो हमने दो यहाँ पर प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपसे पूछ रहा है फूड सेफ्टी मेथड डिटेल्स, तो यहाँ पर अगर आपके पास है तो आप डाल दीजिए, अदरवाइज ये ऑप्शनल है, इसको आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद और नीचे यहाँ पर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको अदर डिटेल्स डालना है, जैसे कि आपका जो बिजनेस है वो कब से स्टार्ट हुआ है उसकी डेट यहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है सोर्स ऑफ वाटर सप्लाई। अब यहाँ पर कोई भी फूड से जुड़ा हुआ प्रोडक्ट अगर आप बनाते हैं या फिर बेचते हैं तो यहाँ पर आपके पास पानी की व्यवस्था तो होगी। अब वो जो व्यवस्था है वो पब्लिक है, प्राइवेट है या फिर अदर है, वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपकी प्राइवेट खुद की व्यवस्था है तो यहाँ पर आप प्राइवेट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आपसे पूछ रहा है whether any electric power is used in manufacturing of food item. जो भी प्रोडक्ट आप बनाते हैं उसके लिए अगर आप इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं तो यहाँ पर आप यस करेंगे। यस करने के बाद आपका यहाँ पर जो लोड है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होगा, जो कि आपको बिल में देखने को मिल जाएगा। अगर आप कोई भी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम नहीं करते हैं तो सिंपली आपको नो वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और सारी जानकारी एक बार आप अच्छे से चेक कर लेंगे। अगर सब कुछ आपने सही फिल किया है तो सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद प्रोसीड की बटन पर आपको क्लिक करना है। प्रोसीड करने के बाद अब यहाँ पर आपको पोर्टल पर साइन अप करना होगा, तो उसके लिए आपको प्राइमरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स और सेकेंडरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पर डालना होगा। तो यहाँ पर एक ईमेल आईडी, एक मोबाइल नंबर आप डालेंगे। उसके बाद ये किससे बिलोंग करता है, अगर आप खुद अपना नंबर ईमेल आईडी डाल रहे हैं तो यहाँ पर आप सेल्फ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सेकेंडरी में आपको एक ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर डालना है और उसी तरह से जो नंबर ईमेल आईडी है किससे बिलोंग करता है वो यहाँ पर आपको डालना है। आप यहाँ पर भी सेल्फ डाल सकते हैं या फिर पेरेंट या फिर सन या फिर डॉटर, जो भी जिसका भी नंबर यहाँ पर आप डाल रहे हैं वो रिलेशन यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप नीचे जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक लॉगिन आईडी दी हुई है, इसी से आप यहाँ पर लॉगिन करते हैं पोर्टल में, तो इसको आप नोट कर लीजिए, इसका फोटो क्लिक कर लीजिए। और नीचे यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है, तो कोई भी एक पासवर्ड आप क्रिएट कर सकते हैं। पासवर्ड किस तरह से क्रिएट करना है नीचे आपको दिया गया है। आप यहाँ पर कुछ कैपिटल लेटर, कुछ स्मॉल लेटर, कुछ स्पेशल करेक्टर और एक दो डिजिट यहाँ पर ले सकते हैं और उसके मदद से यहाँ पर एक पासवर्ड आप क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने आपको एक पासवर्ड क्रिएट करके दिया हुआ है name@123। इस तरह से यहाँ पर अपने नाम के साथ आप एक पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। पासवर्ड यहाँ पर आप डालेंगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में इस पासवर्ड को आप अगेन डालेंगे, कंफर्म करेंगे। नीचे कैप्चा कोड दिया गया है, कैप्चा कोड एंटर करेंगे और इसको आप सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही यहाँ पर देखिए कंफर्मेशन वेरिफिकेशन कोड सेंड किया गया है जो कि आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर में भेजा गया है। तो वो कोड यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। कोड डालने के बाद इसको भी यहाँ पर आप सबमिट करेंगे। ओटीपी सबमिट करते ही यहाँ पर हमारा जो साइन अप प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको अब यहाँ पर आपका जो यूजर आईडी इसको आपको नोट कर लेना है और इसको यहाँ पर आप ओके कर देंगे, जिसके बाद आपको ये नेक्स्ट पेज में रिडायरेक्ट कर देगा। अब यहाँ पर देखिए आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और इसका पेमेंट कंप्लीट करना है। तो डॉक्यूमेंट आप किस तरह से अपलोड करना है, यहाँ पर देखिए आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटो सबसे पहले अपलोड करना होगा। साइज यहाँ पर आपको ऊपर दिया गया है, मैक्सिमम फाइल साइज आपको 5 MB के अंदर रखना है, चाहे फिर आप वो आपका PDF हो, JPG हो, किसी भी फॉर्मेट में आप स्कैन कर सकते हैं। फोटो आपको क्लिक कर लेना है, चूज फाइल में क्लिक करके आप फोटो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपलोड बटन में क्लिक करेंगे तो आपका फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर आपको आईडी प्रूफ यहाँ पर अपलोड करना होगा, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और इनमें से कोई भी एक आईडी प्रूफ आप लगा सकते हैं, voter ID, driving licence, passport, PAN card, arms licence, passbook, जो भी आपके पास अवेलेबल है इसमें से कोई भी एक आईडी ऑप्शन यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हम आधार कार्ड डालने वाले हैं तो यहाँ पर हम आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आधार कार्ड का PDF या फिर JPG आप चूज फाइल में क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे और अपलोड वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आपका जो आधार कार्ड है वो भी यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। अब डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट आप डालने वाले हैं वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। यहाँ पर देखिए आपको रेड लाइन से दिया हुआ है all document shall be self attested. तो आपको क्या करना है, आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले हैं उसके नीचे आपको सिग्नेचर कर लेना है ब्लैंक पेपर में और वो सिग्नेचर के साथ यहाँ पर आपको अपलोड करना है, अदरवाइज यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए अदर डॉक्यूमेंट में आपको अपने प्रेमिसेस का एड्रेस डालना है, एड्रेस प्रूफ डालना होगा। अगर आपका जो बिजनेस है वो घर से ही आप रन करते हैं तो ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो यहाँ पर अपना आधार कार्ड डाल सकते हैं। आपको प्रूफ ऑफ प्रेमिसेस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड ही अपलोड कर देना है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपका जो बिजनेस है आप कहीं और चलाते हैं और कहीं से रन करते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको रेंट एग्रीमेंट, इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर आपका जो लैंडलाइन बिल है, कोई भी एक एड्रेस प्रूफ आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आपको देखिए एक चेक बॉक्स दिया गया है, इस पर आपको टिक करना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर देख सकते हैं आपको फीस पे करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पर आपको 500 रुपये फीस पे करना है, क्योंकि यहाँ पर हमने 5 साल के लिए लाइसेंस अलॉट करने के लिए एप्लीकेशन किया है। तो आप इसका पेमेंट ऑनलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ऑनलाइन पेमेंट थ्रू रोजर पे। उसके बाद इसका पेमेंट कंप्लीट करने के लिए पे वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए अगेन आपको ई साइन करना होगा, तो आपने जो मोबाइल नंबर डाला हुआ है उसमें आपको एक OTP send किया जाएगा। तो यहाँ पर आप प्रोसीड के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए एक OTP send किया गया, वो OTP यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। उसके बाद अगेन यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। उसके बाद ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा पेमेंट पेज में। अब यहाँ पर आप credit card, debit card, net banking, wallet, UPI किसी भी माध्यम से इसका जो पेमेंट है वो कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद जैसे यहाँ पर आपका जो पेमेंट है आप कंप्लीट कर लेते तो यहाँ पर देखिए आपको FSSAI की ओर से एक रिसीट जनरेट करके दे दी जाती है। तो इस पेमेंट स्लिप को आपको संभाल के रखना है। इसके माध्यम से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस काफ़ी आसानी से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्टेटस कैसे चेक करना है वो मैं आपको बताया था, तो उसके लिए हम वापस से होम पेज पर चलेंगे। तो अब यहाँ पर अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करने के लिए आपको देखिए नीचे ऑप्शन दिया गया है ट्रैक एप्लीकेशन, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर एक रिसीव हुआ होगा, आपकी पेमेंट रिसिप्ट में देखने को मिल जाएगा। वो नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है, कैप्चा कोड डालना है, उसके बाद इसको आप सबमिट करेंगे। जिसके बाद यहाँ पर आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट में आपको दिया गया है status of application stage 1 processing to be initiated. अब यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है आपका, आपने अभी रिसेंटली पेमेंट किया हुआ है, तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो चुका है। अब इसको बनने में लगभग यहाँ पर 4 से 5 दिन का टाइम लगेगा। 4 से 5 दिनों के अंदर आपका जो एप्लीकेशन है जैसे ही अप्रूव हो जाएगा, आप दोबारा से आकर इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है सर्टिफिकेट इशूड दिखाएगा, जिसके बाद आप काफ़ी आसानी से अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर किसी भी तरह का रिजेक्शन अगर आपके एप्लीकेशन में आता है तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। कोई भी रिजेक्शन अगर आपके एप्लीकेशन में होता है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं उसका कोशिश करूंगा सॉल्यूशन आपके लिए लेकर आ सकूं। अब फिलहाल यहाँ पर हम ये देखते हैं कि अगर आपका सर्टिफिकेट बन जाता है तो उसको आप डाउनलोड किस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको हम क्लोज कर देंगे। उसके बाद हमें वापस से होम पेज पर आ जाना है। अब यहाँ पर देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिया गया ऑलरेडी या यूजर लॉगिन, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन नंबर है जो कि आपका आईडी था वो यहाँ पर आप एंटर करेंगे। Then यहाँ पर प्रोसीड की बटन में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको याद होगा अभी आपने एक पासवर्ड क्रिएट किया था, तो वो पासवर्ड यहाँ पर आप एंटर करेंगे, नीचे कैप्चा कोड एंटर करेंगे और साइन इन की बटन में क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरह से यहाँ पर आप लॉगिन हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको अपने एप्लीकेशन सर्टिफिकेट को डाउनलोड कैसे करना है मैं बता देता हूँ। और अगर आपका जो सर्टिफिकेट बन चुका है उसको डाउनलोड आप करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट में आपको ऑप्शन दिएगा इशूड, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर देखिए इशूड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट वाले ऑप्शन में आपको प्लस का आइकन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे।
उसके बाद देखिए फिलहाल यहाँ पर नीचे नो रिकॉर्ड फाउंड दिखा रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर अभी इसको नया अप्लाई किया हुआ फर्स्ट टाइम, तो हमारा जो एप्लीकेशन अभी अंडर प्रोसेस है। लेकिन आपका जो सर्टिफिकेट अगर इशू हो जाएगा तो यहीं पर आपको देखिए ऑप्शन मिल जाएगा जहां से अपने सर्टिफिकेट को आप काफ़ी आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। सो I hope friends, अगर आपने वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वॉच किया होगा तो food licence जुड़ी हुई सारी जानकारी और सारा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। उसके अलावा आप मुझे व्हाट्सएप में भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मैं अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ।